Hello dosto, es video mein haam baat karenge aap apne Facebook story mein lambi video kaise upload kar sakte ho. वो डिफ़ॉल्ट 20 सेकेंड, 30 सेकेंड, 25 सेकेंड का आता है facebook story. आप उसको बढ़ा के 2 मिनट, 4 मिनट या एक पूरी की पूरी song भी अपलोड कर सकते हो। तो चलो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए facebook ओपन कर लेना, उसके बाद स्टोरीज वाले ऑप्शन पर चले आना, उसके बाद ऊपर एक मैसेंजर का ऑप्शन आपको उस पर क्लिक कर लेना। अगर आपके फ़ोन में मैसेंजर डाउनलोड नहीं है, मैसेंजर एप्लीकेशन जो कि facebook का है, तो आप उसको डाउनलोड कर लेना। फिर जैसा प्रोसेस मैंने अभी बताया वो प्रोसेस करना। मैसेंजर ऐप डाउनलोड करने के बाद उसको लॉगिन कर लेना। उसके बाद आप इस इंटरफेस पे आ जाओगे। यहाँ पे आपको किसी एक व्यक्ति के प्रोफाइल पे क्लिक करना है। आप किसी के प्रोफाइल पर क्लिक कर सकते हो। उसके बाद आपको नीचे देखिए एक ऑप्शन आ रहा है मैसेज का, उसके जस्ट लेफ्ट साइड में माइक है, उसके एक जस्ट लेफ्ट साइड में इमेज का ऑप्शन है, आपको उस पर क्लिक कर लेना है। इमेज के ऑप्शन पर आप जैसे ही क्लिक करोगे आपके फ़ोन में जितने भी इमेज और वीडियो है यहाँ पे शो कर देगा। आपको जो वीडियो स्टोरी लगाना है आप उस पर क्लिक कर रहे हैं। उसके बाद नीचे दो ऑप्शन आएंगे, एक एडिट दूसरा सेंड। आपको एडिट पे क्लिक करना है। आप जैसे ही एडिट पे क्लिक करोगे आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस शो होगा। आप चाहे तो अपने वीडियो पे कुछ लिख भी सकते हो। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन है your story, आपको उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आप चाहो तो यह वीडियो उस व्यक्ति को भेज सकते हैं जिसका आपने प्रोफाइल सेलेक्ट किया है। उससे भेजने का एक आपको फ़ायदा होगा, नहीं भेजोगे तो भी कोई बात नहीं, आपका स्टोरी लग जाएगा। लेकिन अगर आप भेजते हो तो उसका आपको एक फ़ायदा है, वो मैं बताता हूँ। आप अगर मान लो अगर नहीं भेजो उसको स्टोरी तो आपका स्टोरी लगा कि नहीं आप नहीं देख सकते हो। आप यहाँ पे आके चेक करोगे तो आपका स्टोरी नहीं शो करेगा। लेकिन आपने जिस व्यक्ति को भेजा है तो वहाँ पे जब तक वह वीडियो सेंड हो रहा है तो वहाँ पे एक एरो आएगा, तो मैं इस पर क्लिक, देखिए ये थोड़ा वीडियो अभी अपलोड हुआ है। यह वीडियो जैसे ही इस व्यक्ति को सेंड हो जाएगा उसके 2 या 3 सेकेंड के बाद मेरे स्टोरी पर भी लग जाएगा। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं यहाँ से अपने वीडियो को कर दिया फास्ट। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि वह स्टोरी लगता है या नहीं। देखिए थोड़ा बचा है जाने में, थोड़ा जाने के बाद मैं आपको बताता हूँ। देखिए यहाँ से यह वीडियो चला गया। अब हम चलते हैं, यहाँ पे स्टोरीज का एक ऑप्शन है, यहाँ पे हम क्लिक कर लेते हैं। तो यहाँ पे मेरा स्टोरी नहीं शो करेगा। इसके लिए मुझे अपना फेसबुक एप्लीकेशन ओपन करना होगा। उसके बाद यहाँ पर मैं जैसे ही रिफ्रेश करूँगा मेरा स्टोरी आ जाएगा। देखिए यहाँ पर लिखा है your story, हम इस पर क्लिक करके देख सकते हैं। यह वीडियो 4 मिनट 43 सेकंड का है। यह पूरी की पूरी वीडियो मेरे स्टोरी में लग चुका है। आप ऊपर टाइमलाइन देख सकते हैं कितनी स्लो चल रहा है। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। इसी तरह के वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।